chandrayaan 3 की चांद के दक्षिणी ध्रुव पर कामयाब लैंडिंग के दसवें दिन ISRO ने शनिवार को Aditya-L1 mission launch कर दिया। ISRO ने बताया कि Aditya-L1 अब तक 9.2 लाख किमी की दूरी तय कर चुका है और सन पॉइंट एल एक को तलाश रहा है। Aditya-L1 ने पृथ्वी के प्रभाव वाले क्षेत्र से सफलतापूर्वक बचकर यह दूरी तय की है। यह लगातार दूसरी बार है जब ISRO पृथ्वी के प्रभाव क्षेत्र के बाहर अंतरिक्ष यान भेजने में सफल हुआ है। पहली बार मार्स ऑर्बिटर मिशन मंगलयान ऐसा था जिसे पृथ्वी के प्रभाव क्षेत्र से बाहर भेजा जा सका था। बता दें कि 19 सितंबर को सामने आए अपडेट के मुताबिक Aditya-L1 सूर्य मिशन धरती और सूरज के बीच मौजूद लैरेंज पॉइंट एक की तरफ बढ़ चुका था, यानी उसका ट्रांस लैरेंजियन पॉइंट एक इंसर्शन किया जा चुका है। अब आदित्य को सिर्फ 110 दिनों तक अंतरिक्ष में यात्रा करते जाना है। देश के पहले सूर्य मिशन Aditya-L1 अपनी मंजिल की ओर बढ़ रहा है। इस बीच सूर्य पृथ्वी एल एक पॉइंट के लिए जाने वाला Aditya-L1 ने पृथ्वी और चंद्रमा की सेल्फी और तस्वीरें भी ली है। इस बात की जानकारी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर। दोस्तों, ISRO की तरफ से सूरज की स्टडी करने के लिए भेजा गया आदित्य सोलर ऑब्जर्वेटरी 6 जनवरी 2024 को एल एक पॉइंट पर पहुंच जाएगा। ISRO के प्रमुख डॉक्टर एस सोमनाथ ने बताया कि 6 जनवरी को आदित्य को एल एक पॉइंट में इंसर्ट किया जाएगा। सोमनाथ ने कहा कि फिलहाल इसका समय बता पाना मुश्किल है, लेकिन 6 जनवरी को ये होने वाला है। इससे कुछ दिन पहले ही Aditya-L1 mission की सफलता का पहला सबूत मिला था। इस सैटेलाइट के सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप ने सूरज की पहली बार फुल डिस्क तस्वीरें ली थी। ये सभी तस्वीरें 200 से 400 नैनोमीटर वेवलेंथ की थी, यानी आपको सूरज 11 अलग-अलग रंगों में दिखाई देगा। Aditya-L1 के सूट पेलोड को 20 नवंबर 2023 को ऑन किया गया था। इस टेलीस्कोप ने सूरज के फोटोस्फेयर और क्रोमोस्फेयर की तस्वीरें ली है। फोटोस्फेयर मतलब सूरज की सतह और क्रोमोस्फेयर यानी सूरज की सतह और बाहरी वायुमंडल कोरोना के बीच मौजूद पतली परत। क्रोमोस्फेयर सूरज की सतह से 2000 किलोमीटर ऊपर तक होती है। इस मिशन की सफलता न केवल ISRO की क्षमताओं को साबित करेगी बल्कि सूर्य के रहस्यों और अंतरिक्ष मौसम पर इसके प्रभाव में नई जानकारी से रूबरू कराएगी। ISRO प्रमुख सोमनाथ ने कहा कि एल एक बिंदु पर पहुंच के बाद Aditya-L1 और सूर्य के बीच कोई बाधा नहीं रहेगी। सौर यान के इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण जब तक काम करेंगे तब तक वह सूरज को देखता रहेगा और अध्ययन करता रहेगा। भारत का सौर मिशन अपने सबसे अहम पड़ाव के करीब पहुंच गया है।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO के प्रमुख एस सोमनाथ ने गुरुवार को Aditya-L1 mission को लेकर बड़ा अपडेट दिया। उन्होंने कहा कि Aditya-L1 6 जनवरी को शाम चार बजे एल एक लैग्रेंज एक बिंदु पर हेलो ऑर्बिट कक्षा में पहुंच जाएगा। उन्होंने कहा कि यान को कक्षा में प्रवेश कराने के लिए Aditya-L1 के इंजन को बहुत नियंत्रित तरीके से चलाया जाएगा। ISRO अध्यक्ष सोमनाथ ने कहा कि भारत खुफिया जानकारी जुटाने के लिए अगले पाँच वर्षों में 50 उपग्रह लॉन्च करने की योजना पर काम कर रहा है। इसके तहत सैनिकों की आवाजाही को ट्रैक करने और हजारों किलोमीटर क्षेत्र पर नजर रखने के लिए विभिन्न कक्षाओं में अतिरिक्त उपग्रहों को स्थापित किया जाएगा। ISRO प्रमुख ने कहा कि तकनीक के मुताबिक उपग्रहों की क्षमता में सुधार करना जरूरी है, खासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई और डाटा आधारित दृष्टिकोण को अपनाते हुए विश्लेषण के लिए जरूरी सूचनाएं हासिल करने पर ध्यान देना जरूरी है। 125 दिन लंबे सफर को पूरा करने के बाद यह 6 जनवरी 2024 को शाम 4 बजे एल एक पॉइंट पर पहुंच जाएगा। बता दें, लैग्रेंज पॉइंट एल एक अंतरिक्ष में मौजूद एक ऐसा पॉइंट है जहां धरती और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण न्यूट्रलाइज हो जाता है। इस पॉइंट पर कोई ग्रहण नहीं लगता है, जिसकी वजह से सूर्य के वातावरण में होने वाले बदलाव पर निरंतर नजर रखी जा सकेगी। ISRO चीफ ने बताया कि Aditya-L1 में लगे सभी छह पेलोड सही तरीके से काम कर रहे हैं और अच्छा डेटा भेज रहे हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर कर ले ताकि वीडियो में दी गई सारी जानकारी आप तक पहुंच सके और ISRO के वैज्ञानिकों की मेहनत और प्रयास के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय ISRO जरूर लिखें।